नमस्कार दोस्तों मैं हूँ योगिता स्वागत करती हूँ आपका हमारे चैनल बोल्ड स्काई में कई लोगों को किड्नी में सिस्ट या गाट की समस्या होती है किड्नी में सिस्ट होने पर थिन बॉल्स में तरल परदार्थ भर जाता है गाट के साइज की बात करे तो इसका साइज मटर के दाने से लेकर फल के साइज जितना हो सकता है किड्नी में गाट की समस्या 50 साल या उससे उपर की उमरवालों को हो सकती है बहुत कम मामलों में किड्नी सिस्ट की समस्या गंबीर होती है पर इसे हलके में लेना भारी पढ़ सकता है किड्नी में आनियमित परत में तरल प्रदात भढ़ जाता है जिसे हम सिस्ट के नाम से जानते हैं सिस्ट को CT scan ultrasound की मदद से पता लगाया जा सकता है अक्सर किड्नी एरिया में दर्द होना सिस्ट यानि गाट के कारण हो सकता है चलिए बात करते हैं किड्नी में सिस्ट होने के कैलक्षन है किड्नी में सिस्ट होने पर पेशाब में खूना सकता है किड्नी में सिस्ट होने पर पेट में सूजन की समस्या हो सकती है अगर पेट में सूजन की समस्या है तो किड्नी में सिस्ट हो सकती है किड्नी में सिस्ट होने पर किड्नी में दर्द की समस्या होती है पीट के दोनों तरफ दर्द होने पर किड्नी में सिस्ट की समस्या हो सकती है लेकिन क्या आप जानते हैं कि किड्नी में सिस्ट होने के क्या कारण है तो चलिए बात करते हैं कि किड्नी में सिस्ट होने के क्या कारण है प्रते किड्नी में अंगिनत नालिकाएं होती है जो पेशाप को इखटा करती है उन अंगिनत नालिकाओं में से किसी एक में अगर कोई रुकावट आ जाती है तो उस नालिका में सुजिन आ जाने पर उसमें पानी भरने लगता है यह तरल प्रदार्त इखटा हो जाने से सिस हो जाते हैं इसके अलावा 70 साल की उम्र पार करने पर ये सिस्ट होने की आशंग का करीब 40 प्रतिशत हो जाती है महलाओं की तुलना में पुर्षों में सिस्ट होने की संभावना जादा होती है पॉलिसिस्टिक किड्नी रोग होने का कारण एक मात्र वनशानुगत स्वास्तिस्ति होता है तो दोस्तों मारे आच के इस वीडियो में इतना ही उम्मीद करती हूँ आपको हमारा ये वीडियो पसंद जरूर आया होगा हमें कमेंट में जरूर बताएं कि आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा वीडियो को लाइक और चनल को सब्सक्राइब करणा ना भूलें